आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फोन के कीबोर्ड में वाइब्रेशन ओन कैसे करें तो यहाँ पर अगर आपके फोन में कीबोर्ड में टाइपिंग करने पर वाइब्रेशन नहीं हो रहा है तो टैप करने पर कीबोर्ड में टाइपिंग करने पर करें तो यहां पर इसके लिए आप अपने फॉन में settings open कर ये अब फॉन की setting में नीचे आईये नीचे आने पर ये additional settings आएगा तो इस पर click कर ये ऊपर अब ये languages and input आएगा या फिर आपके फॉन में keyboard and input आएगा तो इस पर click कर ये यहां पर आने के बाद आएगा नीचे ये manage keyboard तो manage keyboard पे click करिए अब यहाँ पे आने के बाद आएगा यह current keyboard इसके नीचे यह manage keyboard आएगा तो manage keyboard पे click करिए अब यह manage keyboard में आपके phone के सारे keyboard आ रहे हैं तो यहाँ पे यह keyboard आएगा तो आप यह keyboard पे click करिए अब keyboard पे click करने के बाद यहां पे आप अपने keyboard की setting में आ गए है यहां फिर यहां पे आने का दूसरा तरीका है इसके लिए जब typing के लिए आप keyboard open करेंगे तो आपके keyboard में एक यह settings का icon आएगा तो यह setting पे click करिए और आप keyboard की setting में आ गए है तो यहां पे आने के बाद आएगा यह languages इसके नीचे यह preferences आएगा तो यह preferences पे click करिए यहां पे आकर आप नीचे आएए नीचे आएगा यह haptic feedback on key press तो यह haptic feedback on key press आपका बंद होता है तो इसके सामने इस button पे click करिए और इसे on करिए नीचे यह vibration strength on key press आएगा इस पे click करिए और यहां से आपको vibration का level full करना है तो इस तरीके से 100ms कर सकते हैं और ओके करिए कम कर सकते हैं अगर कम करना है हम इसे full करेंगे और ओके करेंगे आप back आएंगे तो अब चेक करिए आपके phone के keyboard में typing करने पर vibration feel हो रहा है तो इस तरीके से आप अपने phone के keyboard में vibration on करें अगर आपको यह video पसांद आई तो इस video को like जरूर करें